नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं News4Nation. वैसे तो Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूं तो आमने सामने टक्कर में रहते हैं। आए दिन मुख्यमंत्री के ऊपर Nitish Kumar का तंज कसना आम बात हो गया है, लेकिन हम आपको बता दें Bihar का एक ऐसा जिला है जो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत नंबर वन पर है। आखिर वो Bihar का कौन सा जिला है, चलिए हम आपको विस्तार से जानकारी देते हैं। भारत सरकार वैसे तो जनहित की कई योजनाएं चलाती है, लेकिन जीवन जीने के लिए जो सबसे ज़रूरी होता है वो है अपना घर। प्रधानमंत्री आवास योजना से जुड़कर करोड़ों लोगों को देश में अपना घर मिल चुका है। इस योजना के माध्यम से पिछले वर्ष Bihar के Gaya जिला में पूरे राज्य में सबसे ज़्यादा एक दशमलव जीरो दो हज़ार से अधिक लोगों को पक्का मकान मिला है। वर्ष 2022 और 23 में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत Gaya जिला में एक लाख दो हजार से अधिक आवास को पूर्ण कराया गया है। Bihar में Gaya में सबसे अधिक लोगों को इस स्कीम का लाभ मिला है। इसके लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 के परफॉर्मेंस के आधार पर Gaya जिले को Gaya जिला को राज्य स्तरीय समीक्षा बैठक में प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए सम्मान पत्र एवं अवार्ड दिया गया है। जिला पदाधिकारी डॉक्टर त्यागरंजन एसएम ने उप विकास आयुक्त तथा ग्रामीण विकास विभाग के सभी पदाधिकारी एवं कर्मियों को प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए बधाई दी है। यह अवार्ड एक सम्मान पत्र ग्रामीण विकास एवं आवास विभाग के सचिव के द्वारा Gaya के उप विकास आयुक्त विनोद दुहन को दिया गया है। विनोद दुहन के द्वारा बताया गया है कि जिला पदाधिकारी Gaya डॉक्टर त्यागरंजन एसएम के कुशल नेतृत्व एवं मार्गदर्शन के फलस्वरूप जिला पूरे Bihar में सबसे अधिक लाभुकों को प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ पहुंचाने में सफल रहा है। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि वर्ष 2015 में केंद्र मंत्री ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सभी के लिए घर मिशन की शुरुआत की थी। पहले यह योजना सिर्फ गरीबों के लिए थी, लेकिन अब शहरी इलाकों के गरीब और मध्यम वर्ग को भी इसमें शामिल किया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक की उम्र 21 से 55 साल के बीच में होना चाहिए। अगर परिवार के मुखिया की उम्र 50 वर्ष से ज़्यादा है, उसके वारिस को लोन में शामिल किया जाता है। चाहे Nitish Kumar कितना भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर तंज कसे, लेकिन Bihar का Gaya जिला प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत नंबर वन पर आया है। ये प्रधानमंत्री का किया गया वो काम है जो आज सबके सामने उभर के आया है। तो Gaya जिला Bihar का जो सब प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत नंबर वन पर है और आए दिन प्रधानमंत्री इस योजना पे और भी ज़्यादा काम कर रहे हैं। वैसे आपका क्या कुछ कहना है इस खबर पर कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दें। हमारे चैनल के साथ आप बने रहें News4Nation। धन्यवाद।